आप सबी को मेरा अप्रणाम हर्बल रेमिडी जे नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है कितने सुन्दर फूल आप देख रहे होंगे मित्रो ये सुन्दर फूल और फल निबू के हैं सिट्रस लिमॉन और रूटेशी फैमिली का ये फ्लांट है इसके गुणों के मैं बात क सब्सक्राइब करने कारे करता है और अगर कान में दर्ध हो तो हम क्या कर सकते हैं इसके फल का रस निकाल कर एक दो गुण कान में डालना चाहिए बहुत अच्छा कारे करता है कान के दर्ध एक से दो दिन में ठीक हो जाता है अगर वात के कारण शरीर के किसी भी अंगे में दर्ध हो रहा है तो इसकी जड होती है जड की छाल लेनी चाहिए और उसमें गाय का गी मिलाकर लेप लगा दर्ध हो रहा है तो हम कि इसका सहद मिलाकर सेवन कर सकते हैं और इसका लेब भी लगा सकते हैं कि शरीर के अंदर कई बार लिवर में टॉक्षिंस के इखटा होने से तुचा के उपपर वाइट कलर के स्पोर्ट बन जाते हैं इसको वाइट स्पोर्ट कहते हैं उसको निराकरन के लिए हमें इसका रस लेना है उसमें सहद मिलाना है और उसका सुबह सुबह खाली पेट सेवन करना है धिरे धिरे क्या होगा कि लिवर डिटॉक्षिफिकेशन जब हो जाता है तो यह वाइट स्पोर्ट अपने आप ही चले जाते हैं आर्थराइटिस की समस्या हो तो इसके जूस में हमें एक से दो कली लेसन की पकानी चाहिए और उसका हमें लेप लगाना चाहिए साथ ही साथ हमें नीबू के रस में सहद मिलाकर सेवन करते रहना चाहिए इसके अगर आप पत्रों का फांट बनाएंगे तो ज्वर में विशेश लाब करता है और फांट कैसे बनाएंगे गरम पानी कर लीजे और उसमें पत्र डालकर ढग दीजे पत्र और फूल मिल जाएं तो और भी अच्छा है ढग दीजे और आदे घंटे बाद जब वो जल हो जाए तो इसको पी लीजिए इस परकार से आप इसका फांट बना सकते हैं कॉमन कोल्ड की समस्या हो या इंफ्लूंजा की समस्या हो तो उसमें भी त्रिकटू के साथ लेकर इसको आप सैंदा नमक मिलाकर लूपम वाटर में डाल लीजिए दो से चार एमल जूस इस परकार के जो वाइरल इंफेक्शन है उसको आसानी से ठीक भी करते थे कई बार देखाए जाता है कि आँखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं उसके निराकरण के लिए आप इसके रस में एक चुटकी खाना सोडा मिलाईए और आँखों के नीचे लगा दीजिए आध लॉक्सिफिकेशन करते हुए आपके शरीर के विभिन रोग जो तुचा संबंदित हैं कफ संबंदित हैं अस्थमा से रिलेटेड हैं रेस्पाइटरी प्रोब्लम्स के हैं या हर्ट संबंदी अगर कोई डिसॉडर है तो ब्लड प्रेसर को भी कंट्रोल रखता है को आपयेुञत्या से करते हैं साथ क्या होता है कि नीवू के जो प्रकृति होती है थोड़ी सी इसके रसकी प्रिकृति सीथ भी रिये होती है अगर कंडिशन निमोनिक हो तो डारेक्ट सेवन नहीं करना चाहिए इसके साथ सहथ मिलाकर सेवन कर सकते हैं फिर मिलेंगे और यह जानकर यह आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा अपने मित्रों के साथ दिरूर सांजा कीजिए फिर मिलेंगे एक नए प्रांट के साथ आप सभी का धन्यवाद